इसारा कर जाज़ेगे तो आज की जो वीडियो सीरीज है इसमें बात करेंगे DUALB Entrance Exam Application Form 2018 के बारे में तो बेसिकली इस पर जो Application Form है वो Online Mode में होगा, Offline Mode में नहीं है तो हम उनकी Official Website जो है Faculty of Law की वहाँ पर भी जाके इसको अप्लाई कर सकते हैं तो इसमें कई सारे स्टेप्स हैं मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ Application Form online होगा और जो हम अप्लाई कर रहे हैं वो Delhi University LLB Entrance के लिए कर रहे हैं जो Faculty of Law के लिए हम ट्राई करते हैं Delhi University के अंदर तीन सेंटर हैं Campus Law and Law Center 1 and Law Center 2 तो जो Application Form है वो Possibility है उसकी Out होने की April end तक April end 2018 तक तो इसमें क्या क्या स्टेप्स हैं अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो सबसे पहले स्टेप है Registration का तो Registration के टाइम में आपके पास यह सारी information होने चाहिए जैसे कि Name Date of Birth Mobile Number Email ID and Password तो जब आप इसको Registr करेंगे तो Email ID और जो Password आप उसको याद रखें कि बाद में आप उसको दुवारा रिट्रीव कर सकें जब Step 1 कंप्लीट होता है तो फिर आपको Step 2 पे आना है Step 2 की जो डिटेश चाहिए वो बेसिकली पस्नवी डिटेल चाहिए होती है और फिर प्रफेसर चाहिए होती है कि आप किस College को सेलेक करना चाहते है अगर आप क्वालिफाई करते हैं तो कौन सा आप सेंटर कर लेंगे और साथ साथ टेस्ट सेंटर कहां रखना चाहते है देली के अलग अलग पार्ट में टेस्ट सेंटर और्गनाई होता है तो कौन सा सेंटर आप चूज करना चाहते है तो यह दो-तीन इंफॉर्मेशन है जो आपको स्टेप 2 में डाले परेगे और स्टेप 3 के अंदर आपको जो आपकी जो डॉक्यमेंट्स हैं जो रेक्वाइट डॉक्यमेंट्स हैं उनको अप्लोड करना है उसके लिए अपने वो चाहिए पोटोग्राफ आपका पस्टर पोटोग्राफ विस सिगनेचर और जिसका साइज है 50 केवी आपका जो इमेज है उसकी साइज 50 केवी से जादा नहीं होनी चाहिए अधरबाइज आप इसको अप्लोड नहीं कर पाएंगे दूसरा है आईडी प्रूफ आईडी प्रूफ में भी वो सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए जैसे डराविं लाइसेंस, प्लैन कार्ड, पासपोर्ट, इलेक्शन कमिशन कार्ड और इन सो आण तो इसकी भी जो साइज है वो 50 केवी होना चाहिए तीसरा है class 10th का mark sheet तो 10th का mark sheet आपके पास होना चाहिए उसको भी आप image के form में या PDF के form में convert करके upload कर सकते और last है class certificate अगर applicable है तो कहीं थारे लोग होते हैं जो SC, ST, OVC category में आते अगर आप general category में है तो class certificate देने की ज़रूत नहीं है बट अगर आप SC, ST, OVC में है जहाँ पर reserve category है तो इसका advantage आपको बाद मिल सकता है selection के time में तो आप आप उसको apply कर सकते हैं और जो last step है वो है application fees का तो जो last time जो पिछले साल क्योंकि अभी officially notification नहीं आया है तो पिछले साल जो fees थी जेनरल केटेगरी और OVC के लिए वो थी 500 रूपीज और जो reserve केटेगरी थी SC, ST और physically weak load तो उनके लिए 250 रूपीज थी तो आपको ये 4 step पूरे करने है पहले register करने है registration के बाद आपको email ID और password intact रखने है दूसरा है आपको आपको personal details and preferences भरनी है और तीसरा है आपको document upload करना है जो कि photos with signature ID proof self-attested and 10th class marks it और अगर आपको class certificate apply होता है तो वो भी आप upload करेंगे और finally application fees deposit कर सकते हैं online के form में जैसे credit card, net banking, paytm और other means से जो भी वहाँ पे available होगा ये 4 step complete करने के बाद आप आप इसको apply कर सकते हैं नेक्स सीरीज में हम और बाते करेंगे डियो लल्वी एंटरेंस अनलेटिड आज के लिए इतना ही thank you